दर्शकों, जल्दी ही हम मार्च के महीने में प्रवेश करेंगे और ये हम सब जरूर जानना चाहेंगे कि ये मार्च का मही-, मार्च का महीना कैसे हमारे लिए रहेगा। जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनती है उसका परिणाम हमारे जीवन में निश्चित तौर से देखने को मिलता है। हरे कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा। तो जैसे मैं बता रही थी, हमें मासिक राशि फलादेश की श्रृंखला में हमने जो शुरुआत की है, हमने अब तक आपको एक राशि में एक राशि, मेष राशि के बारे में बता चुके हैं। अगर आपका मिस हो गया तो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे हमारी दूसरी राशि वृषभ राशि के बारे में। तो वृषभ राशि के जातकों के लिए मार्च का महीना कैसा रहेगा, जो ग्रह गोचर की स्थिति बनेगी वो उनके जीवन में किस प्रकार का प्रभाव डालेगी, जैसे स्वास्थ्य हो गया, यानी स्वास्थ्य में क्या उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा ये हम समझेंगे। इसके अलावा आपके शिक्षा और करियर के लिए मार्च का महीना कैसे जाने वाला है, क्या आपको परिवर्तन देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपके करियर की शुरुआत कैसे रहेगी, ये हम इसका विश्लेषण आपको देंगे। कार्यक्षेत्र का माहौल कैसा रहेगा, जो नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए मार्च का महीना कैसा रहेगा, और यदि आप बिजनेस करते हैं, व्यवसाय करते हैं तो उसके लिए मार्च का महीना कैसे रहने वाला है। इसके अलावा आपके पर्सनल रिलेशनशिप हो गया, आपका प्रेम संबंध हो गया, तो उसके लिए मार्च का महीना कैसे रहेगा, किस प्रकार का संबंध में आपको अनुभव देखने को मिलेगा, क्या एक्सपीरियंस रहेगा। इसके अलावा अगर आप पहले से विवाहित हैं तो आपके विवाहित जीवन के लिए मार्च का महीना कैसे रहेगा, उसका विश्लेषण भी हम आपको देंगे। इसके अलावा साथ ही कुछ ज्योतिषीय प्रमाणिक उपाय भी आपको बताएंगे, तो वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहें। दर्शकों, आपकी जो जन्म राशि है या लगन राशि है, आप उसके साथ देख सकते हैं जो ग्रह गोचर की स्थिति बनने जा रही है मार्च के महीने में, वो कुछ इस प्रकार है। देखिए, लग्नेश आपके जो है नवम भाव में मंगल के साथ जो है मकर राशि में गोचर कर रहे हैं। अब दशम भाव में शनि और सूर्य बुध गोचर कर रहे हैं कुंभ राशि में। इसके अलावा हम देखते हैं कि आपके बृहस्पति द्वादश भाव में मेष राशि में गोचर कर रहे हैं। राहु आपके एकादश भाव में मीन राशि में गोचर कर रहे हैं और उनके ठीक विपरीत केतु इनके जो आपके पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं, पूरे वर्ष इसी भाव में रहेंगे। आप कुछ ग्रहों में कुछ राशि परिवर्तन देख सकते हैं। जैसे शुरुआत करेंगे बुध की, तो बुध जो है सात मार्च को आपके मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे, आपके एकादश भाव में प्रवेश कर जाएंगे और सात तारीख को शुक्र भी कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे, मकर राशि से निकल के, यानी कि आपके दशम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य जो अपना रा-, जो राशि परिवर्तन करेंगे, जो संक्रांति होगी वो होगी चौदह मार्च को, ये मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे एकादश भाव में। यहाँ पे बुध और राहु के साथ युति बनाएंगे। इसके अलावा मंगल भी पंद्रह मार्च को कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे दशम भाव में। फिर से बुध जो है छब्बीस मार्च को राशि परिवर्तन करेंगे और आपके द्वादश भाव में मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे, बृहस्पति के साथ युति बनाएंगे। और शुक्र भी इकतीस मार्च को कुंभ राशि को छोड़ के आपके द्वादश भाव में मीन राशि में प्रवेश हो जाएंगे, कर, करेंगे, यहाँ पे उच्च के हो जाएंगे, लेकिन राहु और सूर्य के साथ यहाँ पे इनकी युति बनेगी। अब इसका क्या प्रभाव पड़ेगा हम आपको समझाएंगे। शुरुआत करेंगे आपके स्वास्थ्य से, लेकिन आप शुरुआत करने से पहले मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूँगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो स्वास्थ्य की यदि बात करें तो देखिए, छठे घर के स्वामी और आपके लग्नेश दोनों एक ही नवम भाव में उच्च के मंगल के साथ गोचर कर रहे हैं। स्थिति अच्छी है, बहुत ही बढ़िया है। और हालांकि शुक्र बाद में भी राशि परिवर्तन करेंगे सात मार्च को, दशम भाव में आपके जाएंगे तो भी आपको स्वास्थ्य में कुछ लाभ देखने को मिलेगा। पहले से जो समस्या चलती आ रही है उसमें कमी देखने को मिलेगी, पर क्योंकि मंगल के साथ यहाँ पे गोचर कर रहे हैं तो एक कह सकते हैं दोनों ही विपरीत स्वभाव के जो है ग्रह हैं। अब इसका प्रभाव तो डेफिनेटली देखने को मिलेगा। अगर आपको शुगर की समस्या है तो बढ़ सकती है, या बीपी की समस्या है तो भी बढ़ सकती है, तो आप इसका विशेष ध्यान रखें। इसके संदर्भ में कुछ खर्चा करना पड़ सकता है क्योंकि मंगल आपके द्वादश भाव के स्वामी भी है, तो कहीं ना कहीं कुछ खर्चा आपको करना पड़ सकता है। कुछ इसके संदर्भ में कुछ आप टेस्ट करा सकते हैं, कुछ हॉस्पिटल में कुछ इस प्रकार का आप देख सकते हैं। इसके अलावा कुछ चोट इत्यादि का भय भी बना हुआ है, तो काफ़ी सावधान रहने की आवश्यकता है क्योंकि अष्टम भाव के स्वामी बृहस्पति आपके द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं, तो आप अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। हालांकि कोई भी समस्या होगी आप उससे बाहर तो जरूर निकलेंगे क्योंकि बृहस्पति यहाँ पे बैठ के विपरीत राजयोग का निर्माण भी कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि आप विपरीत राज विपरीत परिस्थिति तभी निकलेंगे क्योंकि जब आप विपरीत परिस्थिति में जाएंगे तो डेफिनेटली इसका मतलब ये है कि कोई ना कोई प्रॉब्लम्स जो है आपको देखने को मिल सकती है, तो इसलिए आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। पाचन तंत्र में कुछ कमी जरूर देखी जा सकती है, पेट की समस्या आपको थोड़ा परेशान जरूर कर सकती है। इसके अलावा केतु का उपस्थिति पंचम भाव पर आपको जो है भ्रमित कर सकती है, साथ ही कुछ कंफ्यूजन तो है ही है। इसके अलावा कुछ तनाव या मेंटल स्ट्रेस भी देखा जा सकता है, कुछ उच्चाटन मन में हो सकता है, किसी बात को लेकर नीरसतापन देखा जा सकता है, तो जिसकी वजह से कुछ डिप्रेशन या एंजाइटी की समस्या भी हो सकती है। तो इसका सबसे अच्छा उपाय है आप योगा करें या मेडिटेशन या ध्यान करें। ध्यान और मेडिटेशन एक दो चीज़ ऐसी, ये एक चीज़ ऐसी है जिसमें आपको अपने जो है ना सिर्फ आपको मानसिक शांति प्राप्त होती है और आपकी जो भी समस्या है आपके मानसिक स्तर को लेकर वो सब दूर होती है, और सबसे बड़ी बात मानसिक शांति आपको प्राप्त होती है जो बहुत ज़रूरी है आपको जीवन में स्वास्थ्य लाभ प्राप्त करने की। अब बात करेंगे आपके शिक्षा और करियर की। देखिए केतु और राहु आपके पंचम भाव एकादश भाव में गोचर कर रहे हैं, तो निश्चित तौर से आपको वैसा परिणाम तो देखने को नहीं मिलेगा जैसी आपकी अपेक्षा रहेंगी। अपेक्षा बहुत ज़्यादा रह सकती है, परिणाम उसके हिसाब से नहीं रह पाएगा। केतु कहीं ना कहीं विघ्न डालते नजर आ रहे हैं, परिणाम परिणाम को संकुचित करते नजर आ रहे हैं। आपकी मेहनत हो सकती है काफ़ी आपको निराश कर दे। दूसरी बात, इसी वजह से आपका मन पढ़ाई से उच्चाट हो जाए, दिलचस्पी घटने लग जाए और दिलचस्पी खत्म भी हो सकती है, कुछ इस प्रकार की परिस्थिति देखने को मिल सकती है। ये स्थिति से आपको बचना है। साथ ही आपको गणपति जी का जाप करना है। ये मैंने आपको बताया कि केतु के लिए सबसे अच्छा उपाय आप गणपति जी को प्रसन्न करें। इसके अलावा आपको कंपटीशन में अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है, आपका जो एनर्जी है पॉजिटिव रहेगी, हाई रहेगी। इसके अलावा आप जैसे ही देखिए सूर्य आपके एकादश भाव में प्रवेश कर जाएंगे, राहु के साथ सूर्य रहेंगे, बुध रहेंगे, शुक्र रहेंगे, तो मीन इस दौरान आपको कुछ ना कुछ आपको ज़रूर देखो लाभ देखने को मिलेगा, कुछ प्रोग्रेस देखने को मिल सकती है, मामला आगे बढ़ता नजर आ रहा है। तो आपके लग्नेश आपको सपोर्ट करेंगे, सूर्य आपको यहाँ पे बैठ के सपोर्ट करेंगे, पर क्योंकि सूर्य के साथ राहु की युति कुछ अच्छी नहीं मानी जाती, बहुत ही नेगेटिव नकारात्मक युति है, ग्रहण योग बनता है, तो कहीं ना कहीं आपके भीतर कॉन्फिडेंट की कमी भी देखी जा सकती है या अति आत्मविश्वासी होने की वजह से आप कुछ ना कुछ मिस कर सकते हैं, तो बहुत ही चौकन्ना रहने की आपको आवश्यकता है। इसके अलावा कैंपस प्लेसमेंट में कुछ अच्छी सफलता आपको शुरुआत में जरूर देखने को मिलेगी।
मध्य मार्च का जो पहले का भाग है वो आपके पक्ष में रहेगा। अच्छी सफलता के साथ साथ अधिकारी है, सीनियर्स है, आपको उनको जो है सपोर्ट प्राप्त होगा। आपको जो माहौल आपके अनुकूल देखने को मिलेगा। आपको भीतर गंभीरता, नई चीज़ को लर्न करने की आपके भीतर उत्सुकता भी रहेगी। साथ ही धीरे धीरे आपके भीतर एक तरह से अच्छी एनर्जी देखी जा सकती है कि जैसे ये मंगल और शुक्र आपके दशम भाव में प्रवेश करेंगे तो महीने के अंत तक आते आते आप ये देखेंगे कि आपके भीतर जो जज्बा है, जो एक प्रकार की एनर्जी है, वो एक तरह से लगातार बनी हुई है। इसके अलावा आपके अधिकारी के साथ कुछ अच्छे टर्म्स तो बनेंगे, लेकिन मध्य मार्च के बाद कुछ आपके और आपके अधिकारी के संबंध में गिरावट देखी जा सकती है। कुछ ऐसी भी समस्या हो सकती है जो गलतफहमी या मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आप लोगों के बीच में खिंचाव का कारण बन सके, तो बहुत ही सावधान रहने की आपको आवश्यकता है। हो सके तो जितना सुनने का प्रयास करें उतना ही अच्छा, बजाय इतना बजाय उसकी बोलने का। इसके अलावा आपको जैसे मैं बताया कि करियर की शुरुआत अच्छी रहने वाली है, बस आपको धैर्य धारण करना है। अब जो पहले से नौकरी पेशा लोग हैं उनके कार्य क्षेत्र का माहौल कैसे रहने वाला है, बहुत ही बढ़िया रहेगा। देखिए शनि, सूर्य और बुध आपके दशम भाव में गोचर कर रहे हैं, संघर्ष बहुत बड़ा है, कुछ रुकावट अवरोध भी आप जरूर देख सकते हैं, लेकिन आप कांस्टेंट एक तरह से लगातार आप मेहनत करते नजर आ रहे हैं और इसका अच्छा परिणाम आपको जरूर देखने को मिलेगा। इसके अलावा जैसे ही मंगल या शुक्र आपके दशम भाव में प्रवेश करेंगे और यहाँ से सूर्य आपके द्वादश एकादश भाव में चले जाएंगे, तो आपको देखेंगे कि आपके अधिकारी आपको तो सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन कई बार वो हो सकता है कि आपको जज करें या आपको टेस्ट करें, कुछ इस प्रकार की संभावना भी बन सकती है। मध्य मार्च के बाद आप अच्छा एक तरह से कह सकते हैं कि आपके स्थान में कुछ परिवर्तन देखने को मिल सकता है या कुछ जॉब में आप परिवर्तन करना चाहें, नई नौकरी का प्रयास आप कर रहे हैं तो शुरुआत आपको काफ़ी अच्छी रह सकती है। भाग्य पूरा आपका साथ देगा और एक तरह से कह सकते हैं कुछ अच्छी प्लेसमेंट आप हासिल कर सकते हैं। तो कुल मिला के काफ़ी पॉजिटिव रहना है। मध्य मार्च के बाद जैसे ही सूर्य आपके राहु के साथ आ जाएंगे तो कहीं ना कहीं आपके भीतर या तो कॉन्फिडेंट में कमी देखी जा सकती है या ओवर कॉन्फिडेंट देखा जा सकता है, और ये दोनों ही स्थिति आपके करियर के लिए घातक साबित हो सकती है। और ये एक वजह हो सकती है कि आपके और आपके अधिकारी के बीच में रिलेशनशिप थोड़े से खराब हो जाए। तो पूरे एक महीना अगले, क्योंकि सूर्य यहीं पे रहेंगे राहु के साथ, बहुत ही सावधान रहने की आवश्यकता है। और आपको प्रोग्रेस डेफिनेटली मिलेगा, प्रमोशन के लिए प्रयास करें तो उसके लिए भी माहौल आपके अनुकूल बना बनेगा। आपको बस सावधान रहना है और न्यूट्रल रहना है, ऑफिस पॉलिटिक्स से दूर रहें। ये आपको कहीं ना कहीं डैमेज पहुंचा सकती है, हानि पहुंचा सकती है और ये बहुत ही आप कह सकते हैं खतरनाक पोजीशन में आ सकते हैं या समस्या में आ सकते हैं, कुछ इस प्रकार देखने को मिल सकता है। तो बहुत ही सावधान रहने की आपको आवश्यकता है। अगर आप बिजनेसमैन हैं, यानी आपका बिजनेस पर्सन है, आपका खुद का व्यवसाय है, तो डेफिनेटली मार्च का महीना आपके लिए शुरुआत ही काफ़ी बढ़िया रहने वाली है। सप्तमेश जो है मंगल उच्च भाव में या नवम भाव में गोचर कर रहे हैं शुक्र के साथ, हर प्रकार की स्थिति आपको देखने को मिलेगी। यानी सप्तमेश लग्नेश दोनों की स्थिति आप भाग्य में हो, भाग्य स्थान में हो, तो आपको ये समझ लीजिए कि भाग्य आपका साथ देगा। लक्ष्मी योग बनेगा, धन में वृद्धि देख सकते हैं, साथ ही फाइनेंशियल सेक्टर में अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी।
जैसे आपके लग्नेश दशम भाव में प्रवेश करेंगे, उसके बाद एकादश भाव में प्रवेश करेंगे तो आपके जो भी मार्ग अवरोध है वो सब धीरे धीरे खुलते जाएंगे। हालांकि जैसे ही मध्य मार्च के बाद सूर्य आपके राहु के साथ युति बनाएंगे तो कुछ आपको जो कान सरकारी क्षेत्र से कुछ अवरोध तो जरूर देखने को मिल सकता है, लेकिन वो एक टेम्परेरी अस्थायी होगा, जल्दी आप इससे बाहर निकलेंगे। इसके अलावा लाभ की स्थिति बहुत ही बढ़िया रहेगी, फाइनेंशियल सेक्टर के लिए मजबूती मिल देखने को मिलेगी, विदेश से अच्छे आपको लाभ प्राप्त हो सकते हैं, इसकी भी प्रबल संभावना है। शुरुआत ही आपको देखने से मिल जाएगी कि जो स्थिति आपके धीरे धीरे आपके पक्ष में बनती चली आ रही है। तो आप देख सकते हैं कि सेविंग्स में अच्छी वृद्धि देख सकते हैं, शेयर मार्केट में मैंने बताया अच्छा उछाल आपको देखने को मिलेगा। रियल एस्टेट या प्रॉपर्टी के क्षेत्र में भी आप अच्छा खासा प्रदर्शन देख सकते हैं, अच्छा खासा रिटर्न आपको देखने को मिल सकता है। मध्य मार्च के बाद हो सकता है किसी बड़े प्रोजेक्ट में आप इन्वेस्टमेंट करना चाहें, तो कुछ अच्छी स्थिति बनने जा रही है मार्च के महीने में आपके व्यवसाय के लिए। दर्शकों, आप बात करेंगे आपके पर्सनल रिलेशनशिप यानी आपके प्रेम संबंध के लिए मार्च का महीना कैसा रहेगा। देखिए, पंचम भाव में केतु गोचर कर रहे हैं और ये पूरे वर्ष इसी भाव में रहेंगे। हालांकि किसी अन्य ग्रहों के साथ जो है राहु उनकी युति बनती रहेगी ना, उसके अलावा कुछ ना कुछ परिणाम आपको जरूर देखने को मिलेगा। मार्च के अंत में जैसे ही आपके लग्नेश जो एकादश भाव में प्रवेश करेंगे तो कुछ अच्छा आप देखने को पा सकते हैं, कुछ आपके रिलेशनशिप में कुछ ग्रोथ देखने को मिल सकती है। उससे पहले कहीं ना कहीं निराशा या नीरसतापन देखा जा सकता है। उसके अलावा डिटैचमेंट की स्थिति भी कई बार उभर कर सामने आ सकती है। खासकर आपके पार्टनर का व्यवहार आपके प्रति कभी भी क्लियर नहीं नजर आएगा। आप हमेशा यही सोचेंगे कि आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचते हैं और यही सोच सोच के आप ओवर थिंकिंग में आ सकते हैं। आपकी जो इमोशंस बहुत हाई रहने वाले हैं, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव और रह सकते हैं अपने रिलेशनशिप को लेके, लेकिन सामने से वैसे जो प्रतिक्रिया आपको देखने को नहीं मिलेगी तो निश्चित तौर से आपको ये समझ आएगा कि कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंट या विश्वास की कमी है। आपके भीतर शक भी हो सकता है, कुछ शंका की स्थिति भी देखी जा सकती है, तो हंड्रेड परसेंट आप पूरी तरीके से ट्रस्ट करते नजर नहीं आ रहे हैं। और केतु और राहु जो है रिलेशनशिप को पूरी तरीके से खराब करने में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं। कोई ना कोई ग्रह जब इनके साथ आएंगे, जैसे ही सूर्य इनके साथ आएंगे और उसके अलावा बुध आएंगे, तो आपकी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से कुछ सेपरेशन देखा जा सकता है। तो आप ये देख सकते हैं कि मध्य मार्च के बाद स्थिति थोड़ी आपके विपरीत जा सकती है और ये भी हो सकता है कुछ ब्रेकअप की संभावना बढ़ जाए, तो इस प्रकार की स्थिति देखने को मिल सकती है। विवाह की चर्चा परिवार में चल रही है तो निश्चित तौर से सफलता आपको देखने को मिलेगी। परिवार की तरफ से पूरा सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है और हो सकता है कि विवाह का जो प्रपोजल है वो फाइनल हो जाए। अगर आप पहले से विवाहित है, विवाहित दंपत्ति के लिए शुरुआत काफ़ी बढ़िया रहने वाली है। जीवन साथी का भाग्य काफ़ी चमकेगा, उनके वजह से आपको कुछ लाभ की स्थिति देखने को मिल सकती है। इसके अलावा कुछ खर्चा भी कर सकते हैं, किसी लग्जरी आइटम आइटम में खर्चा कर सकते हैं या तो किसी प्रॉपर्टी में आप निवेश कर सकते हैं अपनी जो है पत्नी या पति के साथ या आप जो भी जीवन साथी है आपके उनके साथ। इसके अलावा अगर आप संतान के लिए प्रयास कर रहे हैं तो निश्चित तौर से थोड़ा सा स्ट्रगल आपको देखने को मिल सकता है, संघर्ष की स्थिति बन सकती है कुछ, इसके बाद ही आपको कुछ सफलता मिल सकती है। उपाय करना बहुत ज़रूरी है राहु केतु का, इस, इसके बिना कुछ भी स्थिति संभव नजर नहीं आ रही है। तो ईश्वर पर विश्वास करके चले, श्रद्धा करके चले। इसके अलावा संतान से भी कुछ आपको आ, कह सकते हैं कि एक तरह से सेपरेशन की स्थिति देखी जा सकती है या कुछ नीरसतापन आप लोगों के बीच में एक डिस्टेंस भी देखा जा सकता है, कुछ इस प्रकार की संभावना देखने को मिल सकती है। अब उपाय क्या है? उपाय सबसे बड़ी बात यह है कि आपको जो है मंगलवार को हो सके तो संकट मोचन या का पाठ हनुमान चालीसा के साथ करें, या तो सुंदरकांड का पाठ अगर आपके पास समय तो ज़रूर करें। इसके अलावा आपको राहु केतु को राहु केतु के लिए उपाय ज़रूर करना है। केतु के लिए जैसे राहु केतु के दोनों अगर उपाय करना चाहे तो आप पक्षियों को जो है सतनाजा सात प्रकार के अनाज जो है खिला सकते हैं। दुर्गा जी की आराधना करें, जो भी हो सके जितना हो सके उनकी सिद्ध कुंजी का स्रोत का या पाठ कर सकते हैं, यह सबसे अच्छा उपाय है। या आप दुर्गा कवच का पाठ कर सकते हैं या कोई भी दुर्गा स्तुति आप कर सकते हैं, तो उनका उपाय उनका पाठ जरूर करें। हो सके तो उनकी फोटो अपने पास रखें, माता का सम्मान करें। इसके अलावा पिता का भी सम्मान आपको करना चाहिए। किसी के साथ कोई भी गलत फहमी हो तो उसको ज़्यादा फोर्स करके आप दूर करने का प्रयास ना करें। इसके अलावा मछलियों या चींटी को भी आप भोजन खिला सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा उपाय है। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या क्वेरी है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। हरे कृष्णा।